गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है। और आज जो हम पढ़ने वाले हैं, जिस विषय के बारे में हम जानेंगे वो है लिंग। लिंग मतलब जेंडर। और लिंग किसे कहते हैं, लिंग कितने प्रकार के होते हैं, तो बताइए आप लिंग किसे कहते हैं? जिन शब्दों से पुरुष या स्त्री जाति होने का बोध होता है उसे लिंग कहते हैं। मतलब कि ऐसे वर्ड्स जिन जिनसे हमें पता चलता है कि मेल और फीमेल क्या है। ठीक है, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं अगर मैं अपने विषय में बात करूँ तो मैं स्त्रीलिंग हूँ, मतलब कि फीमेल हूँ। ठीक है, और मेरा भाई पुल्लिंग है, मतलब वो पुरुष है इसलिए वो पुल्लिंग है, वो मेल है। सो इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं मेल एंड फीमेल, हिंदी में हम इसको बोलते हैं पुरुष और स्त्री। सो, जिन शब्दों से हमें पुरुष या स्त्री के बारे में पता चलता है उन शब्दों को हम लिंग कहते हैं। अब लिंग कितने प्रकार के होते हैं? लिंग दो प्रकार के होते हैं, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। जिन शब्दों से स्त्री जाति होने का बोध होता है उन्हें स्त्रीलिंग कहते हैं, जैसे कि माता, गाय, चुईया, धोबिन, अध्यापिका आदि। और पुल्लिंग, जिन शब्दों से पुरुष जाति होने का बोध होता है उसे पुल्लिंग कहते हैं, जैसे कि भाई, बकरा, धोबी, गुड्डा आदि। प्यारे बच्चों, स्त्रीलिंग और पुल्लिंग का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस इसी के द्वारा हम अलग-अलग चीज़ों को आइडेंटिफाई करते हैं कि कौन सी वस्तु कौन से कैटेगरी में आएगी। ठीक है, जैसे कि मेज है। अब आप मुझे बताइए, मेज हमारे स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है? पंखा, पंखा क्या है हमारा, स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग है? ठीक है, तो इन सारे शब्दों का ज्ञान हमें कैसे होगा? जब हमें पता होगा कि स्त्रीलिंग क्या है और पुल्लिंग क्या है। आपको जो वर्कशीट दी गई हैं उसमें आपको यही कार्य दिया गया है, आपको अलग-अलग शब्द दिए गए हैं, आपको शब्दों को पहचानना है, आपको स्त्रीलिंग शब्दों को स्त्रीलिंग वाले कॉलम में लिखना है, पुल्लिंग को पुल्लिंग के कॉलम में लिखना है, और आपको कई सारे वाक्य दिए गए हैं जिन वाक्यों में आपको स्त्रीलिंग शब्दों को पुल्लिंग में बदलना है और पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग में बदलना है। ये सा, ये जो विषय है स्त्रीलिंग पुल्लिंग लिंग, ये हमने पहले भी पढ़ा हुआ है। It's a kind of a revision. ठीक है प्यारे बच्चों, तो आप अच्छे से अपनी वर्कशीट करिए और ज़्यादा से ज़्यादा आप अक्षरों को ज़्यादा से ज़्यादा आप ढूंढने की कोशिश करिए। आपके घर में जितनी भी चीज़ें हैं उन सबको आइडेंटिफाई करिए कि कौन सी स्त्रीलिंग होगी, कौन सी पुल्लिंग होगी। इससे आपके ज्ञान की बढ़ोतरी होगी।
आशा करती हूँ आप समझ गए होंगे और अपना कार्य अच्छे से करिए। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।